नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं फोकस Study With Abhi में। RRB NTPC का जो वैकेंसी आई हुई है, कल से फॉर्म फिलअप स्टार्ट हुआ है। जिन्होंने भी अभी तक फॉर्म फिलअप नहीं किया है या जिनको जो भी डाउट हो रहा है जोन के रिगार्डिंग कौन सा जोन बेस्ट है, तो अभी तक यूट्यूब में भी कई सारे वीडियो बन गए हैं, तो आपको ये वीडियो ज़रूर देखना चाहिए। देखिए क्या है कि अभी आपका जो ntpc का जो वैकेंसी आया है, जिसमें आपका दो पेपर होने वाला है, सी बी टी वन और सी बी टी टू, और एक पेपर आपका है दो पोस्ट के लिए, एक तो आपका हो गया ए एस एम के लिए, सॉरी स्टेशन मास्टर के लिए, और एक जो है आपका ट्रैफिक असिस्टेंट के लिए क्या है, साइको का टेस्ट, मतलब कि कंप्यूटर एप्टीट्यूड जो टेस्ट होता है वो आपका टेस्ट है, मतलब कि तीन पेपर होने वाला है। तो पहला पेपर जो आपका सी बी टी वन होगा, आप जैसे कि जोन आप रहने वाले हो इलाहाबाद के, ठीक है, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि आप इलाहाबाद के रहने वाले हो और आपने जोन को जो चूज़ कर लिया है बेंगलोर को, ठीक है, एक जस्ट एग्जांपल आप बेंगलोर को चूज़ करते हो, सी बी टी वन तो आप इलाहाबाद में या अपने यूपी में ही कहीं आप एग्ज़ाम दे दोगे। आफ्टर सी बी टी वन आपके सिलेक्शन के बाद आपको जो है सी बी टी टू के लिए एग्ज़ाम देने बेंगलोर जाना पड़ेगा। बस इतना ही नहीं, आप नोटिफिकेशन अगर पढ़े होंगे तो वहाँ पे साफ मेंशन है लेवल टू के लिए, लेवल थ्री, उसी तरह फोर, फाइव और सिक्स। It means आपको इस, अगर आप ग्रेजुएशन किए हुए हो, ठीक है, अगर आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट किए हो तो आप ये भी फॉर्म फिलअप करोगे, ये भी फिलअप करोगे, ये भी पोस्ट का, ये भी, ये भी। It means ये सारे का जितना भी लेवल है सबका अलग-अलग सी बी टी सेपरेट होने वाला है, जैसे कि आपने नोटिफिकेशन में पढ़ा होगा। It means इसका एग्जाम, इसका एग्जामिनेशन देने के लिए आपको फिर से बेंगलोर जाना पड़ेगा सी बी टी टू का, इसका भी देने के लिए आपको सी बी टी टू देने के लिए आपको जाना पड़ेगा बेंगलोर, यहाँ इसके लिए भी, इसके लिए भी, इसके लिए भी। अगर आपने ग्रेजुएशन किया तो ये सारा पोस्ट प्रेफरेंस आप डालोगे, सिंपल सी बात है। तो it means सोच लो सी बी टी टू में आपको पाँच बार बेंगलोर जाना पड़ेगा। और एक चीज़ ये है कि आपको पता है रेलवे क्या करती है, पंद्रह दिन पहले, दस दिन पहले आपको एडमिट कार्ड जारी करती है, आपका सेंटर कहाँ है, कौन सा स्टेट में है। तो वो भी आप फिक्स नहीं है, अगर बेंगलोर में आपको मिल गया कि आपको बेंगलोर सिटी में ही आपको सेंटर मिल जाए, चार सौ किलोमीटर पाँच सौ किलोमीटर दूर दूर तक सेंटर दिया गया था A L P C B T two की बात कर ले तो, जिसमें स्टूडेंट को काफ़ी परेशानी हुई थी, ना तो टिकट मिला, जनरल बोगी में जाके सफ़र किए हैं, और जितना भी तैयारी था उनका ट्रेन में इस तरह से जर्नी करने के बाद एग्जामिनेशन देना बहुत ही टफ हो जाता है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट रोल है कि जोन का सिलेक्शन करना है तो आप ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। दूसरी बात, आपका अगर सिलेक्शन सी बी टी टू में भी हो जाता है, आप निकाल ले, निकाल लोगे, उसके बाद क्या है आपको साइको का भी एग्जामिनेशन देना है, तो साइको का एग्जामिनेशन देने के लिए भी आपको उसी जोन पे जाना होगा। तो ये इतना प्रक्रिया है। It means मान के चलो आप ग्रेजुएट हो, मैं यही मान रहा हूँ कि आप ग्रेजुएशन कंप्लीट किए हुए, तो आपको जो है पाँच सी बी टी टू एग्जामिनेशन वहाँ पे जाने पड़ेंगे पाँच बार, और छठा बार अगर आप ए एस एम को चूज़ किए होंगे साइको का एग्जामिनेशन देने के लिए, it means कि आपको छः बार जाना पड़ सकता है एग्जामिनेशन देने के लिए वहाँ पे। तो अब ये जो जोन का सिलेक्शन करना है, इस किस बेसिस पे करना देख लीजिए, और ऐसा कुछ भी नहीं है, आप अगर कंफर्टेबल है जाने के लिए तो बिल्कुल जाइए, लेकिन आप ये सारी चीज़ें ज़रूर ध्यान पे रखिएगा, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आपकी जो तैयारी है वो तैयारी इफ़ेक्ट, क्योंकि जर्नी करने पे काफ़ी इफ़ेक्ट पड़ जाता है। दो तीन दिन पहले आपको क्या करना पड़ता है, पहले ही जर्नी करनी पड़ती है। और जो है ट्रेन में आपको पता है कितना, अगर आप इकोनॉमिकली बहुत अच्छा स्ट्रांग हो तो आप प्लेन के थ्रू भी जा सकते हो और एक दिन पहले आप वहाँ रूम भी लेकर के ये भी आपके पास सॉल्यूशन रह सकते हो। लेकिन ये चीज़ सोचने वाली बात है, अगर पाँच पेपर आपको देना है तो कितने दिन तक आप वहाँ रुकोगे। अगर आरआरबी इतना चीज़ अगर क्लियर करता है तो अभी तक तो ऐसी कुछ क्लियर की नहीं गई है। तो I think ये चीज़ आपको ज़रूर जाननी चाहिए थी। जो जो भी जोन आप सेलेक्ट करोगे तो जोन सेलेक्ट करने से पहले ये चीज़ें ज़रूर देख लेना। और दूसरी बात, आप लोग जैसे सोच रहे होंगे कि बाहर चले जाने से कट ऑफ थोड़ा कम होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर सीट अधिक है तो सिंपल सी बात है वहाँ पे कट ऑफ हाई ही जाएगी, क्योंकि अधिक स्टूडेंट भी वहाँ जाएंगे। और जिनको ये सारी चीज़ें ये कंफर्टेबल कर सकते हैं जर्नी को, तो वो सिंपली सी बात है वो जाएंगे ही दूर और फॉर्म फिलअप करेंगे, क्योंकि उनको जॉब से मतलब है। तो सारा चीज़ ये कैलकुलेट आप लोग कर लेना, अगर इतना में आप लोग कंफर्टेबल हो तो दूर भी आप जा सकते हो। अदरवाइज़ बेस्ट ऑप्शन जो है आप अपने आसपास के इलाका में चूज़ कर सकते हो। जैसे कि आप अगर नियरेस्ट ले सकते हो, आप अगर एमपी के रहने वाले हो तो देख लो आप यूपी वहाँ से ट्रेवल कर सकते हो, बिहार आ सकते हो। तो आप अपने आसपास के एरिया तक देख लो। और साउथ में है, जैसे कि साउथ के स्टूडेंट भी अब जो है काफ़ी एक्टिव हो गए हैं गवर्नमेंट जॉब को लेकर के, वो लोग भी अब जो है गवर्नमेंट सेक्टर में काफ़ा काफ़ी ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि काफ़ी कंपटीशन कम होने वाला साउथ में भी अगर आप चले जाओगे। तो ये चीज़ें आपको बतानी थी, ध्यान रखिएगा। और जो भी आपका क्लासेस जो है आपको हिस्ट्री का अभी लेक्चर में कंटिन्यू करने वाला हूँ, साइंस का भी, तो आप प्लेलिस्ट में आप वहाँ से जा कर के देख सकते हैं सारी वीडियो को। और ये वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों तक। ठीक है, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।